हेलो बच्चों, वेलकम बैक टो नॉलिष की ABC आज की इस वीडियो में हम Class Plus 2 का हर्याना बॉर्ड का जो पंजाबी का पेपर होता है उसका पेटर्न और डिजाइन देखते हैं कि हर्याना बॉर्ड का जो पेपर है पंजाबी का वो किस तरह से आता है, क्या question, कितने number के आते हैं, किस topic का क्या weightage है वैसे तो पंजाबी का paper बहुत ही कम students के पास होता है 10 तक तो कई स्कूलों में होता है लेकिन plus 2 तक जो है बहुत ही कम स्कूलों में है यहाँ लेकिन फिर भी जिनके पास है उनके लिए बहुत काम आईगी वीडियो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन जुरू प्रेस कीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए चलिए स्टार्ट करते हैं प्लस टू कलास पंजाबी हर्याना बोर्ड का जो पेपर है वो 80 मार्क्स का आता है और 3 गंटे का होता है और इसमें जो आपके टोपिक हैं कोशन देखेंगे पहले कोशन कितने आते हैं कितने मार्क्स के पांच कोशन आपके ऐसे टाइप आएंगे साथ साथ नंबर वाले 35 नंबर हो गए चार कोशन आपके चार-चार नमबर वाले सोला नमबर हो जाते हैं और छे कोशन आपके दो-दो नमबर वाले होते हैं ये बारा नमबर हो गए हैं और सत्रा कोशन आपके अब्जेक्टिव टाइप आएंगे एक-एक नमबर वाले सत्रा नमबर हो गए तो टोटल 32 questions, 80 marks और 3 गंटे का time होता है अब इसके अंदर जो हम देखें तो unit wise, topic wise देखिए सबसे पहला हमारा काव कीरती, काव कीरती जो book है उसमें प्रसंग द्याख्या, 7 number की आएगी कावता सार, 7 number का, very short answer type के question आएगे 2 2-2 number के 2, और 2 question आपके MCQ मतलब 1-2 number बाले, total आपके होगे 20 number इस book के दूसरा है आधुनिक गड़ रतनाकर आधुनिक गड़ रतनाकर इस book में से विशा 7 number का short answer type के question आएगे 3 number के, very short 2-2 आएगे 2-2 number के, और MCQ आपके आएगा 1 total आपके 15 number होगे शोभास शक्ती, यहाँ से आपका essay type question 7 number का, short answer 3 number के आएगे very short 2-2 याणि 2 number के 2-2 और 1 MCQ आएगा, 15 number यहाँ होगे आपके फिर आपका history of Punjabi literature इसमें madhkali poet Jeevan Rachna इनके 7 number का आएगा, history of Punjabi literature अधुनोक साहित, इसमें MCQ आएगे सिर्फ आपके, अधुनोक साहित में तेरा question आपके एक एक number वाले आएगे, तेरा number के grammar है unseen passage, grammar में से आएगा एक आपका 5 number के आएगे topic यह, और story building story लिखनी आएगी, एक short answer type, यह 5 number का आएगा, तो total आपके 80 marks हो जाते हैं, इसी साहब से topic wise और इसका difficulty level, 10% difficult, 50% average, और 40% easy और जो long answer type question हो, उसमें आपकी choice भी आती है तो इसी साहब से हमारे यह board का pattern जो है, रेना board का, पंजाबी के paper का set होता है तो उमीधा आपकी वीडियो काम आएगी, अगर आपकी वीडियो काम आती है, आपको पसंद आती है, उसको like और share करना मत भूलिएगा आपको exams के लिए best of luck, thank you so much